प्रणत क्रिष्णा या बासु देवा या हरे परमात्मने प्रणत क्रेश नासा या गोविंदा या नमुह नमुह तमस्कार उदे इंडे डिस्टर में आपका स्वागत है मेहू उपाले अपराजिता कार्तिक का पवित्र मास चल रहा है इस महीने में भगवान क्रिष्ण का नाम लेना पुन्यफल प्रदान करने वाला होता है भगवान की नवदा भक्ति का एक अंग उनकी लिलाओं का स्रवन करना भी है तो मैं आज आपको भगवान स्री हरी के जीवन से जुड़ी एक अद्भुत घटना सुनाती हूँ जो आपने पहले कभी नहीं सुनी होगी स्री क्रिष्ण के जन की कथा हम सभी जानते हैं वो माता देव की और बशुदेव जी के आठवे पुत्र थे भगवान क्रिष्ण के पहले के छे भाईयों की कंस ने हत्या कर दी थे आज मैं आपको बताऊंगी की ये छे भाई कौन थे जिने स्वयंग भगवान का सहोदर भ पर भाई होने पर भी ऐसी दर्दनाक मुरित्यु प्राप्थ हुई और ऐसा क्यों हुआ दरहसल कंस अपनी बहन देव की से बहुत प्यार करता था लेकिन जब उसे आकास बाणी के माध्यम से ये पता चला कि उसके मृत्यु का कारण उसके अपनी बहन देव की का आठवा पुत्र बनेगा तब उसने अपने बहन देव की और अपने जीजा बशो देव को कारागर में बंदी बना लिया कंस की इच्छा थी कि वो देव की का ही बध कर दे लेकिन धर्म परायन बशो देव जी ने उसे बचन दिया कि वो अपने पुत्रों को कंस को सौंप देंगे तब कंस ने देव की को मारने का बिचार थ्याग दिया जब देव की माता को पहला पुत्र हुआ तब कंस ने उसे मृत्यू के घाट उतार दिया इसी प्रकार जब जब माता देव की ने किसी पुत्र को जन दिया तब तब कंस ने कुरूरता से बालकों की हत्या कर दी पहले एक फिर दो फिर ऐसे करते करते देव की माता और बसुदेव जी ने अपने छे पुत्रों को कंस की कुरूरता के भेंट चड़ते देखा कंस द्वारा मारेगे इन छे पुत्र यानि भगवान क्रिष्ण के इन छे बड़े भाईयों का नाम था किर्तिमान, सूसन, भद्रसन, रिजू, समादन और भद्र ये छे बालक अपना जीवन जी नहीं पाये थे, लेकिन ये कोई सन्योग नहीं था, इसके पीछे भी एक कथा है इन छे भाईयों का पुर्ब जन्म से ही कंस संबन था, और उनका बद्र कंस के ही हाथ होना था ये भी सभी छे भाई पुर्ब जन्म में कंस के ही संदाने थी, दर असल कंस अपने पुर्ब जन्म राक्षस काल्स नेमी था उसके छे पुत्र थे, लेकिन वो अपने पीता की तरह राक्षस से विचार वाले नहीं थे बलकि धर्म परायन थे, और विष्णु जी के भक्ते, एक बार काल्नेमी ने जब देवताओं से युद किया, तो भगवन विष्णु ने उसका बद कर दिया लेकिन इस युद में काल्नेमी के छे पुत्रों ने अपने अधर्मी पिता का साथ नहीं दिया बलकि काल्नेमी को मारने वाले विष्णु जी भक्ती में लगे रहे और उनसे बर मांगा कि अकले जन में हम आपके भाई बने लेकिन इन छे भाईयों की विश्णु भक्ती और पिता से विद्रोह से राक्षस राज हिरन्य कसिवू बेहत नाराज हुआ और उसने उन सभी को श्राब दिया कि जिस पिता ने तुम्हें पाल पोस कर बढ़ा किया तुमने उससे ही विद्रोह किया उससे तो अच्छा था कि तुम्हारा पिता अपने हातों से तुम्हारा बद कर देता काल ने मी उस जन्में तो उन सभी को हत्या नहीं कर पाया लेकिन जब वो कंस बनकर जन्मा तब द्वापर में इनी छे पित्रों ने देवकी के गर्व से जन्म लिया विश्नुजी से मिले बरदान के कारण वो सभी सोयंग स्री कृष्ण के भाई तो बने लेकिन हिरन्य कसिपू से मिले स्राप के कारण अपने पुर्व जर्म के पिता के हातों मारे गए लेकिन अपनी भक्ती के कारण किर्तिमान, सूशन, भद्रशन, रिजू, समार्दन और भद्र को बैकुन की प्राप्ति हुई देवकी के साथ में पुत्र स्वयंग सेशना के अपतार थे वो देवकी माता के गर्व से रूहिनी माता के गर्व में परिवर्तित हुए थे गर्व संकर्षन के कारण इनका प्रथम नाम संकर्षन पड़ा हाला कि बाद में नाम करण करने पर इनका नाम बलराम रखा गया जिने कनहया बलदाओ पुलाते थे आखिर में कंज का बिनास करने वाले भगबान विश्णु के अफ्तार और माता देवकी के आठवे पुत्र स्री कृष्ण का जन हुआ जीनों ने इतिहासी बदल कर रख दिया इस तरह की दुर्लब कताय सुनने के लिए आप उदे इंडिया डिजिटल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दवाना ना भुलें जै स्री कृष्ण